Question a day keeps your fear away. Question a day brings you near IIT gateway. एक क्वेश्चन का अभ्यास लाएगा आपको आईआईटी के आसपास। तो देखिए आज का क्वेश्चन क्या है आपके सामने, आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन ऑफ द डे। अब देखेंगे, जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया है आपको, हर क्वेश्चन मल्टी कंसेप्ट का होना चाहिए, हर क्वेश्चन मल्टी कंसेप्ट का होना चाहिए, one question with multiple concept. तो देखिए क्या क्या इसमें मल्टीपल कंसेप्ट है भाई। इसमें मल्टीपल कंसेप्ट की बात जब करेंगे तो देखो, तो यहाँ पे हमारे पास fractional integral function, fractional part of real function की बात भी कहा जा रहा है। उसके बाद इंटीग्रेशन में प्रॉपर्टी दोनों जगह यूज हो रही है, एक साथ दो दो क्वेश्चन है, और साथ साथ ग्राफिकल यूज किया गया है, graphical concept of the function को यूज किया गया है। तो डबल कॉन्सेप्ट तो आ ही गया यार मिनिमम। अब इसे कैसे बनाएंगे, इसे मैं ब्रेक करता हूँ, इसको हटा दोगे ये हो जाएगा फ्रैक्शनल एक्स, ये हटा दोगे ये हो जाएगा दिस एक्स स्क्वायर, इसे ठीक करोगे ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ओके, इसे ठीक करोगे ये हो जाएगा आपका एक्स क्यूब, सही है ना। अब जरा इसकी बात करेंगे, यहाँ तक सही है अपने पास। अब इसको मैं लाता हूँ, थोड़ा छोटा करता हूँ यहाँ से, अब यहाँ से ऐसे लाता हूँ बच्चे, ये ले आया, बिल्कुल सही है। अब जरा इस फ्रैक्शनल एक्स में माइनस वन से वन की बात है, अब उसको मैं ब्रेक करता हूँ। देखो क्या, ये जो फ्रैक्शनल एक्स हमारे पास है इसके वैल्यू की बात करेंगे तो इसका वैल्यू क्या होगा बच्चा, यहाँ लिखेंगे एक्स जब ये जीरो से वन हो, ये लिखेंगे वन प्लस एक्स जब ये माइनस वन टू जीरो, सही है ना। एक्स स्क्वायर को फर्क नहीं पड़ेगा, स्क्वायर को फर्क नहीं पड़ता, उसको फर्क नहीं पड़ेगा बच्चे। तो मैं एक्स क्यूब की बात करता हूँ, एक्स क्यूब की बात करता हूँ, इसका भी कंडीशन सेम आएगा, एक्स क्यूब और one plus x cube. X cube ये कब, जब माइनस वन से जीरो हो, और ये कब, जब आपका जीरो से वन हो, राइट है ना, बिल्कुल राइट है। स्क्वायर को हमने पहले कहा <clears throat> स्क्वायर में इवन फंक्शन है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब इस क्वेश्चन को मैं बनाता हूँ, कितना मजेदार क्वेश्चन है देखिएगा अब आपके सामने। अब इसको लिखता हूँ मैं, एम, एम और एन की बात कर रहा था मैं। अब देखिए सोल्यूशन में m upon n, okay, m upon n कितना हो गया भाई, ये हो गया माइनस वन टू वन। इसे ब्रेक करो, खोलो तो ये अपने पास कॉमन आ गया, ये अपने पास कॉमन आ गया भाई साहब, ये कॉमन आ गया, ये फ्रैक्शनल एक्स अब प्लस फ्रैक्शनल का होल क्यूब, दिस वन, ये हमारे पास आ गया। अब इसको खोलेंगे, अब इसे खोलेंगे क्या, इसे फिर से लिखता हूं मैं माइनस वन टू, अब यहाँ अलग अलग करना पड़ेगा, इसे ब्रेक करेंगे <clears throat> तो माइनस वन टू जीरो एक पार्ट हो गया, अगेन जीरो से वन एक सेकंड पार्ट हो गया, तो माइनस वन से जीरो में ये अपने पास क्या बच्चे, इसका वैल्यू हो गया एक्स स्क्वायर। क्या वैल्यू हो गया, ये वैल्यू हो गया एक्स स्क्वायर। इसकी बात करोगे तो वन, अब प्लस फिर से वन, टू टाइम वन हो गया बच्चे, तो वन वन टू, इसको मैं लिख देता हूँ वन वन टू, यहाँ लिख दिया हमने two plus x plus x cube, ये अपने पास आ गया दिस वन। अब इसकी बात करोगे जीरो से वन में कोई टेंशन नहीं रहा, ये रहा एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस एक्स क्यूब, ये कंडीशन अपने पास आ गया। अब इसको ठीक करो आप, देखो तो इसके साथ लाओगे ये, ये अपने पास आ गया minus one two zero, right, two बाहर ले लोगे, ये हो गया एक्स स्क्वायर डी एक्स, और राइट बाकी करोगे माइनस वन से वन करो, ये जो पार्ट हमारे पास है सब एक साथ लोगे, ये अपने पास हो गया x cube plus x five d x, यहाँ से टोटल आ गया, यहाँ से ऐसे आ गया बच्चे। और अब जानते हैं ये ऑड फंक्शन है, कौन सा, ये वाला पार्ट ऑड फंक्शन है, इसलिए इसका आंसर हो गया जीरो, अंडा हो गया यहाँ तो। अब जो भी करना है अब इसके साथ करना है। अब देखिए इसके साथ क्या होगा, इसे ब्रेक करेंगे भाई साहब तो ये बन गया आपका टू बाई थ्री। क्या बन गया, टू बाई थ्री। तो टू बाई थ्री क्या आ गया, एम प्लस एन। तो आपको चाहिए क्या था क्वेश्चन में, क्वेश्चन में चाहिए था मीन ऑफ, क्वेश्चन में चाहिए था mean of m plus n. देखो mean of m plus n की बात करेंगे तो यहाँ से मुझे चाहिए alpha equals to mean of m plus n. क्या हो गया यहाँ से टू प्लस थ्री, ये अपने पास आ गया फाइव, ये एक काम हो गया आपका, यहाँ से वैल्यू हो गया फाइव, राइट। अब आप आगे की बात करो, अब आगे की बात करेंगे तो देखते क्या है। अब मुझे ग्राफ भी बनाना पड़ेगा और इसकी बात भी करनी पड़ेगी। अब देखो यहाँ से क्या हुआ, अब इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ ताकि आपका काम बन जाए आसानी से। यहाँ से छोटा करता हूँ और यहाँ से इसे हटाता हूँ, इसे हटाता हूँ, इस पार्ट को हटाइए अब यहाँ से। चलिए भाई हटिए आप यहाँ से, हट गया। अब देख बच्चा, अब यहाँ से मैं लाता हूँ ऐसे, दिस वन क्या है अपने पास। अब यहाँ लिखूंगा आई की बात करूंगा मैं, आई की बात करूंगा, ये आई अपने पास है pi upon four root two, बिल्कुल सही है। ये अपने पास हुआ माइनस टू अल्फा, तो माइनस टेन टू टेन। अच्छा और क्या है, function of x, function of x क्या है बच्चा, max of, max of sine pi x, sine pi x cos pi x. अब यहाँ से मैजिक देखना बच्चे, यहाँ से आपको मैजिक देखना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, मैजिकल स्टेप लाना पड़ेगा कि मैं करूँ क्या। अब देखिए कितना मजा आपको आना है, बस यही तो निकालना था। अब इसको मैं इधर लाता हूँ, चल भाई आप हटो, अब अब आपका काम नहीं है। अब इसको मैं लाता हूँ, थोड़ा बड़ा करता हूँ, आजा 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 आजा, बिल्कुल सही है। अब आपके पास आ गया ये दिस। अब देखो बच्चे क्या करना, ये हो गया अपने पास four by two root two, सही है ना, ओ sorry pi by, pi by ना, ये अपने पास हो गया pi by four root two.
Pi upon four root two. इसकी बात करोगे, यहाँ से पाई हटाना चाहता हूँ, अलग से जो पाई एक्स को टी मानोगे उससे अच्छा नया प्रॉपर्टी बताता हूँ बच्चे। पाई यहाँ हटाओगे, यहाँ लिखोगे मैक्स ऑफ, क्या लिखना है, मैं लिखता हूँ साइन एक्स और कॉस एक्स लिखा हमने डी एक्स। अब एंगल में पाई आप डिवाइड कर क्या कर रहे हो, डिवाइड कर रहे हो तो आपका लिमिट में पाई मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये हो गया आपका टेन पाई, ये अपने पास हो गया माइनस टेन पाई, बिल्कुल सही है, माइनस टेन पाई से टेन पाई। और जैसे यहाँ करोगे तो यहाँ अपने पास डिवाइड हो गया, यहाँ दिस, ये पाई पाई हो गया कैंसिल। अब इसकी बात करेंगे तो अब देखो तो ये जो फंक्शन हमारे पास है ये पीरियोडिक फंक्शन है, इसका पीरियड हमारे पास है टू पाई। अब पीरियड इसका टू पाई हो गया बच्चे। अब मैं यहाँ ठीक करता हूँ, यहाँ लिखता हूँ क्या, one by four root two है, ओके। तो इसको हाँ लिखोगे कि पहले ठीक करोगे आप, जीरो से लिख दो ट्वेंटी पाई, क्या लिखोगे जीरो टू ट्वेंटी पाई, बिल्कुल सही है ट्वेंटी पाई। अब यहाँ अपने पास आ गया max of sine x and cos x, बिल्कुल सही है। अब यहाँ से ट्वेंटी पाई को मैं क्या करूँगा, टेन बाहर निकालूंगा मैं, तो यहाँ हो गया ten upon four root two, सही है ना। ये हो गया आपका जीरो टू टू पाई। अब इसके मैक्स की बात करता हूं मैं, अब यहाँ मैक्स देखता हूं मैं sine x comma cos x d x. अब देखिएगा, अब इसके लिए अलग से ग्राफ बनानी पड़ेगी मुझे, अब मुझे एक अलग से ग्राफ बनानी पड़ेगी आपके लिए। तो देखिए ग्राफ कैसा बनेगा। अब यहाँ मैं ग्राफ बनाता हूँ इसके लिए, ये हो गया अपने पास, ये अपने पास हो गया बच्चे दिस, ये अपने पास क्या हो गया, ये हो गया आपका टू पाई, ये हो गया पाई, ये हो गया जीरो। किसका ग्राफ है, ये ग्राफ अपने पास हो गया साइन एक्स का, ये ग्राफ हो गया साइन एक्स का। एक और बनाना आपको है, कॉस का बनाइएगा, कॉस का बनाएंगे आप, कॉस का बनाएंगे आप, तो ये बनेगा कॉस का ग्राफ दिस वन, ये बन गया ग्राफ किसका, ये अपने पास है कॉस एक्स का ग्राफ। अब कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन में चाहिए मैक्स की बात कर रहा है तो मैक्स की बात कर रहा है तो कोई बात नहीं, करने दो बात। एक पॉइंट हमारे पास यहाँ आया, यहाँ से यहाँ के बीच में मैक्स ये पार्ट होगा, तो ये मैक्स होगा, ये पूरा एरिया आपको लेना पड़ेगा। तो देखो तो पाई से कितना, पाई बाय टू से पहले साइन कॉस कहाँ मैच करता है, पाई बाय फोर पर, बिल्कुल सही है। और इसके बाद फिर इसकी बात करोगे, ये अपने पास हो गया फाइव पाई बाय फोर। यहाँ से फिर से अब जब लाओगे, यहाँ से लाओगे, अब आपको ये वैल्यू चाहिए, अब आपके पास ये वैल्यू, ये पूरा ऐसे चाहिए, यहाँ से यहाँ तक का चाहिए वैल्यू, सही है ना। ऐसे चलते चलेंगे आप। अब इसके बाद जैसे ही आगे बढ़ोगे, तो जैसे ही आप आगे बढ़ते हो तो आप देखो क्या बनेगा। इसकी बात करोगे तो फिर से यहाँ से चाहिए ये टोटल, इसका मैक्स चाहिए, ये मैक्स चाहिए बच्चे।
ये चाहिए। देखा जाए तो साफ कॉर्नर पे पढ़ना है, साफ कॉर्नर है पाई फोर पे, अब फाइव पाई फोर पे, तो बोल सकता था कि function is not differentiable at pi by four and five pi four. ये इसका टर्निंग पॉइंट है, इसका शार्प कॉर्नर पॉइंट है। खैर मुझे उससे मतलब नहीं था, मुझे मतलब तो था यहाँ से, यहाँ से कहाँ तक भाई, मुझे मतलब था यहाँ से काटोगे टू, तो ये बन गया फाइव, तो five by two root two, zero two कहाँ से कहाँ तक, जीरो से पाई बाय फोर, इसको मैं बाहर ले लेता हूँ ऐसे, ठीक है, plus pi by four to five pi four, five pi four to two pi. अब चेक कीजिए क्या बना, pi four, five pi four and two pi. तो जीरो से पाई फोर में कॉस डोमिनेंट है, कॉस डोमिनेंट है तो cos x d x, okay. Pi by four से फाइव पाई फोर में कौन डोमिनेंट है, साइन एक्स का वैल्यू डोमिनेंट है बच्चे, यहाँ लिखेंगे आप sine x d sine x d x. जैसे फिर आगे बढ़ेंगे फिर से कॉस अपना पकड़ बना लेगा, तो यहाँ अपने पास दिस आ गया, इसको जब ब्रेक करके वैल्यू लाएंगे ये वैल्यू अपने पास आ गया five by two root two, इसको ब्रेक करोगे तो ये अपने पास आ गया टू रूट टू, ये कैंसिल हो गया और आंसर हो गया अपने पास फाइव, यही आपका आंसर हो गया। ओके माय डियर, तो क्वेश्चन में देखता हूँ मैं क्या था क्वेश्चन में, कितना बेहतरीन क्वेश्चन था, गौर से देखिएगा। क्वेश्चन का जो है एक ब्यूटी है इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन में कितना शानदार क्वेश्चन इसको बनाया गया। मैंने पहले कहा, पहले हमने फ्रैक्शन को डिजाइन किया, फ्रैक्शन को सोल्व किया। आप जानते हो फ्रैक्शनल प्लस इंटीजर केवल फ्रैक्शन होता है, हाँ, फ्रैक्शन कभी भी आपका जो है वन से बड़ा नहीं हो सकता और फ्रैक्शनल कभी निगेटिव नहीं हो सकता, ध्यान देना, फ्रैक्शन कभी भी निगेटिव नहीं होता। ये अपने का, हमने काम किया। अल्फा हमारा उसका एम और एन का वैल्यू का जो मीन वैल्यू था वो हमने निकाल लिया था, अल्फा निकाल लिया। अगेन जो आई का वैल्यू चाहिए था हमें इसकी बात करनी थी, हमें इसकी बात करनी थी, ये हमने निकाला, डिजाइन किया और फाइनली वैल्यू आ गया फाइव, फाइव आपके पास फाइव। अब यहाँ से मैं लिखता हूँ सम मोर डिस्कशंस, क्या लिखता हूँ, IIT Kota pattern, Kota pattern, यहाँ लिखता हूँ एस एम डी, क्या है एस एम डी, इसका मतलब हो गया सम मोर डिस्कशंस। अब पूछेगा जो नंबर हमारे पास है दैट इज प्राइम, सही है। तो देखो तो क्या है, यहाँ से आई का जो वैल्यू है result is prime, result is result is result is prime, okay, result prime number है बच्चे। रिजल्ट इज ए कंपोजिट जो गलत हो जाएगा। रिजल्ट इज सुपर प्राइम, बिल्कुल सही है, ये सही है अपने पास। Result is super prime, result is super prime. Super prime की बात हमने कहा आईआईटी में फैशन के रूप में आ सकता है सुपर प्राइम। आईआईटी वाले बच्चे जो फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ते हैं यहाँ सुपर प्राइम पढ़ाया जाता है और कभी न कभी आईआईटी में आपको सुपर प्राइम नंबर डालेगा, तो must be aware from the word super prime. क्या है ये, तो ये दोनों आपका ऑप्शन में रह सकता है सही करने के लिए। अब जरा सुपर प्राइम की बात कर लें तो सुपर प्राइम हमारे पास होता क्या है, इसकी बात करें तो जितने प्राइम नंबर आप जानते हैं, शुरू का सात आठ लिख दो आप, तो मैं लिखता हूँ स्टार्ट में टू, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 19 के बाद कितना 23। These are prime numbers. Okay, अब पोजीशन देखते हैं, पोजीशन कहाँ कहाँ है भाई साहब। इसका पोजीशन 1 है, ये पोजीशन 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, 7 है, 8 है, 9 है। Prime numbers at prime position are said super prime number. ये जो हमारे पास बनेगा, ये जो हमारे पास बनेगा prime numbers at prime position, इसे बोलेंगे एस पी एन। क्या बोलेंगे इस सबको, क्या बोलेंगे? इसका नाम हो गया S P N, super prime number. ये होगा बच्चे, prime numbers at prime position are said super prime number. Okay my dear, तो मैं एक सिंपल सी बात हमेशा कहना चाहूंगा बच्चे, a goal without a plan is just a wish. एक गोल विदाउट ए प्लान, बिना योजना का मंजिल एक इच्छा है और कुछ नहीं। तो हर रोज करो अभ्यास, ये पहुंचाएगा आपको आईआईटी के आसपास। मेरी कोशिश है बच्चे, मैं आपको डेली हर रोज इसी तरह 100 डेज की बात हमने कहा था, 100 डेज 100 क्वेश्चन आपको मैं अवेयर करता रहूंगा, ताकि आप आईआईटी एडवांस में परचम अपना फहरा सकें, आईआईटी एडवांस में अपना बेस्ट दे सकें, और तभी मुझे अच्छा लगेगा कि चलो भाई हमने जो प्रयास आपके लिए किया था वो प्रयास सफलीभूत हुआ। हमने पहले भी कहा था, इससे प्रीवियस ला, लास्ट ईयर की बात करूं, मैं प्रीवियस ईयर की बात करूं तो हमने कुछ चैनल पे अलग से चलाया था यूट्यूब पे, और उसमें से सिक्स, सिक्स टू सेवन लगभग अप्रोक्सीमेटली 7 क्वेश्चन 8 क्वेश्चन आईआईटी एडवांस में जस्ट सिमिलर टैली किए थे। इस बार हमारी कोशिश है 10 से 12 क्वेश्चन आईआईटी एडवांस में जस्ट सिमिलर, सेम तो नहीं हो सकता आईआईटी एडवांस में, बट जस्ट सिमिलर टैली करेगा, ये वादा मेरा। Okay my dear, see you next day, bye bye, take care.
Creative Science Academy.